भारतीय गौ क्रांति मंच ने केंद्र सरकार से गाय को बचाने के लिए इसे राष्ट्रीय माता घोषित करने की मांग की है। देश के बहुसंख्यक लोगों की धार्मिक आस्थाओं को देखते हुए सरकार को बहुत जल्द ये निर्णय ले लेना चाहिए, तभी इस देश में राम और कृष्ण साम्राज्य की स्थापना हो सकती है। शिमला में गौ कथा वाचक के गोपाल मणि महाराज ने कहा कि देश में आज गाय सड़कों पर घूम रही है। गाय को अब माता के बजाय पशु समझा जाने लगा है, जिससे गाय के धार्मिक महत्व को लोग भूल चुके हैं। गौ क्रांति मंच देश के छह सौ छिहत्तर जिलों में इस अभियान को लेकर लोगों को जागरूक कर रहा है। शिमला के राम मंदिर में भी पाँच दिन आठ से बारह नवंबर तक धेनु मानस गौ कथा के माध्यम से लोगों को गाय के धार्मिक, ऐतिहासिक और सामाजिक मूल्यों के प्रति जागरूक किया जाएगा, ताकि लोग गाय को उसका दर्जा दें। इसके अलावा गौ क्रांति मंच ने सरकार से मांग की है कि गाय के गोबर की कीमत किसान को दस रुपए प्रति किलो के हिसाब से दी जाए और गाय के गोबर से बनी खाद का ही खेतों में प्रयोग हो। सरकार ऐसे कानून बनाए। सरकार गोबर गैस के प्लांट स्थापित करके उसी से चूल्हे और मोटर गाड़ियां चलाएं ताकि लोग गाय पालने के लिए आगे आएं। गोपाल मणि महाराज ने कहा कि गौ को राष्ट्रमाता घोषित होने से गौ मंत्रालय का भी गठन होगा। गौ मंत्रालय बनने के बाद मंत्रालय प्रत्येक गांव में दस युवक और दस युवतियों गौ सेवक के रूप में सरकार नियुक्तियां करे ताकि वे लोगों को गाय के बारे में जागरूक कर सके। गोपाल मणि महाराज ने हिमाचल प्रदेश सरकार का विधानसभा में गाय को राष्ट्रमाता घोषित करने के लिए सदन में बिल को पास करके केंद्र सरकार को भेजने के लिए आभार भी जताया।
देखिए, हम लोग पूरे देश के अंदर गौ माता को धार्मिक दृष्टि से देखा जाना चाहिए। पशवो न गावः, उसको कहीं भी पशु की संज्ञा नहीं दी गई है। हमारे वेद पुराण उपनिषद गाय को माता का सम्मान देते हैं। इसलिए इस देश के बहुसंख्यक समुदाय की आस्था का सम्मान करते हुए ये भारतवर्ष तुरंत अविलंब गौ माता को राष्ट्रमाता का सम्मान दे। ये कार्य हम हिमाचल प्रदेश की जो यहाँ की विधानसभा है, यहाँ की जो सरकार है, उसका अभिनंदन करते हैं, उसका धन्यवाद भी ज्ञापित करते हैं, क्योंकि उन्होंने इस प्रस्ताव को हिमाचल विधानसभा से सर्वसम्मति से पास करके केंद्र को भेजा है। और इसके साथ साथ उत्तराखंड विधानसभा ने भी सर्वसम्मति से इसको पास करके केंद्र को भेजा है। अब हम केंद्र सरकार से ये आग्रह करते हैं कि वो अविलंब गौ माता को इस देश के अंदर राष्ट्रमाता का सम्मान दे। इस बात को लेकर के, इस विचार को लेकर के हम पूरे देश के छह सौ छिहत्तर जिलों में चले गए हैं, उनतीस राज्यों की राजधानियों में चले गए हैं, एक एक बार नहीं अब दो दो बार जा रहे हैं। और आज हम जो ये श्यामला नगरी है, जो हिमाचल नगरी, हिमाचल प्रदेश की राजधानी है, इसमें आए हैं। पांच दिन तक हम जन जागरण करेंगे यहाँ धेनु मानस गौ कथा के माध्यम से।
गौ मंत्रालय इस देश में जब स्थापित होगा तो निश्चित रूप से गाय अपने आप पशु से अलग हो गई। तो गौ मंत्रालय तो जब गौ माता राष्ट्रमाता होगी तो गौ मंत्रालय बनाना, ये दोनों पूरक हैं एक दूसरे के, अन्योन्याश्रय संबंध है। तो गौ मंत्रालय बनेगा, प्रत्येक गांव में कम से कम 10 युवा और 10 युवतियां सरकारी गौ सेवक सेवक और गौ सेविका के रूप में आ, उनका जो है सरकार के द्वारा जो है उनकी नियुक्तियां हों और प्रत्येक गांव में किसानों को गाय के गोबर का मूल्य दिया जाए, कम से कम 10 रुपए मूल्य दिया जाए और इस देश के हर खेत में गाय के गोबर की खाद का ही वितरण हो, छिड़काव हो और इस देश में गोबर गैस के प्लांट लगें, उस गोबर गैस से इस देश के चूल्हे जलें, गोबर गैस से इस देश की मोटर गाड़ियां चलें, इस देश के 10 वर्ष तक के बच्चों को गाय का दूध उपलब्ध हो, जिससे कि इस देश में हम राम और कृष्ण को देखना चाहते हैं, क्योंकि ये भारतवर्ष राम और कृष्ण का है। गोकुले राम केशव हो और राम कृष्ण वहीं होंगे जहां गोकुल होगा। जब गाय नहीं होगी, गाय का दूध नहीं होगा तो इस देश में गोकुल कैसे हो सकता है? तो ये हमारी सारी मांगे हैं और सरकार इन पर विचार करे। इसको लेकर के हम पूरे देश में जन जागरण कर रहे हैं और उस जन जागरण को लेकर के आजकल हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में, श्यामला में आए। जी।